BAN vs AFG Bangladesh versus Afghanistan first T twenty match जो कि खेले जाने वाला है। और गाइज इंटरनेशनल मैचेस की शुरुआत हो चुकी है और इसमें गाइज टी ट्वेंटी सीरीज जो कि अपनी सभी भाइयों की सबसे फेवरेट होती है, उसका guys first T twenty match खेला जाएगा अफगानिस्तान और बांग्लादेश के बीच। और अपन गाइज इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे इस मैच के बारे में, क्योंकि गाइज अफगानिस्तान अभी ओडीआई सीरीज में बांग्लादेश को शॉक दे के आई है और अपनी फर्स्ट ओडीआई सीरीज विन करके आई है जो कि बांग्लादेश के अगेंस्ट है। अब गाइज इस वाले मैच में अपन डिटेल में बात करेंगे, इस वीडियो में अपन डिटेल में बात करेंगे कि भाई क्या प्लेइंग 11 बांग्लादेश की रहेगी, क्योंकि अभी ओडीआई सीरीज हार के आ रहा है तो क्या कोई चेंज इस वाली टी ट्वेंटी सीरीज में करेगा। वहीं अफगानिस्तान की बात करूं तो गाइज वो भी टी ट्वेंटी की काफी स्ट्रांग टीम है, इनके पास टी ट्वेंटी के एक बेस्ट प्लेयर है, चाहे वो राशिद खान हो, जजाई हो, मोहम्मद नबी हो, तो काफी स्ट्रॉन्गेस्ट प्लेयर है। और वहीं बांग्लादेश की बात करूं तो शाकिब उल हसन जैसा उनके पास एक शानदार प्लेयर है। तो गाइज अब सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है कि गाइज इस वाले मैच में कौन से वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा, किस तरीके की पिच रिपोर्ट रहेगी और सबसे बड़ी बात वो कौन से प्लेयर है जो आपको इस वाले मैच में ग्रैंड लीग विन करा के देंगे। तो गाइज ये सारी चीजें अपन ए टू जेड डिस्कस करेंगे। और जैसे अपन ने ओडीआई सीरीज में गाइज क्लीन स्वीप किया है, वैसे ही अपन इस वाली सीरीज में भी क्लीन स्वीप करेंगे। तो गाइज आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप इस वीडियो को पूरा वॉच करोगे तो आपको बेनिफिट तो मिलना तय है। बेनिफिट क्या मिलेगा, एक तो आप ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक लेके आओगे, स्मॉल लीग तो इजीली विन हो ही जाएगी, और साथ में तीसरा सबसे अच्छा बेनिफिट क्या मिलेगा कि आपके लिए इस वाले वीडियो में फ्री गिव अवे। और गिव अवे गाइस कितने रुपए का है, एक हजार रुपए का है। अगर आप इस वीडियो को पूरा वॉच करते हो लास्ट तक और इस वीडियो पे लाइक करते हो, इसकी तीन कंडीशन है, आपको वीडियो को पूरा देखना होगा, वीडियो पे लाइक करना होगा और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। अगर आपने ये तीनों काम किए तो आपको फ्री गिव अवे मिलने वाला है। तो गाइज वीडियो पूरा देखोगे तो बेनिफिट ही बेनिफिट है। और गाइज आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं, अगर आपने इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर देना, क्योंकि अगर क्वालिटी के साथ अगर आपको बेस्ट इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो आपको इसी चैनल पे ही मिलने वाली है। तो जरूर से गाइज आपको ये पूरा वीडियो वॉच करना है। तो BAN versus AFG first T twenty match ये खेला जाएगा guys Sylhet international cricket stadium Sylhet में। और अगर मैं यहाँ की पिच रिपोर्ट की बात करूं, यहाँ के इंफॉर्मेशन की बात करूं, तो गाइज आपके लिए उसके लिए पूरा डेटा मैं लेके आया हूं। देखिए गाइज इस वाले ग्राउंड पे अगर मैं टी ट्वेंटी स्टैट्स की बात करूं ना, तो टोटल अभी तक आठ मैच खेले गए।
जिसमें बैटिंग फर्स्ट करने वाली ने गाइस केवल एक ही मैच विन किया है और बैटिंग सेकंड करने वाली ने सात मैच विन किए हैं। तो एक चीज तो क्लियर हो गई भाई कि यहाँ पे जो भी team टॉस जीतेगी, टॉस जीतकर पहले बॉलिंग ही करना पसंद करेगी, क्योंकि यहाँ पे सेकंड इनिंग में विनिंग करना आसान है। एवरेज स्कोर की बात करूं तो भाई 153 का है और आजकल जिस तरीके से बैटिंग हो रही है ना, मुझे लग रहा है 160 प्लस का स्कोर बनेगा। और बांग्लादेश और अफगानिस्तान के बीच गाइस अब तक लास्ट पांच सालों में आठ मैच हुए हैं, जिसमें बांग्लादेश ने दो मैच जीते हैं और अफगानिस्तान ने केवल छह मैच जीते हैं। तो कहीं ना कहीं अफगानिस्तान का पलड़ा थोड़ा सा भारी लग रहा है, चाहे इस वाले मैच की बात करें। अब सबसे बड़ा कंफ्यूजन गाइस आप लोगों के क्या रहता है, मेरे या आप सभी भाइयों के, कि भाई बॉलर्स तो है, अब बॉलर्स में से फास्ट बॉलर्स को पिक करे या फिर स्पिनर्स को पिक करे। तो इसके लिए गाइस मैंने लास्ट पांच मैचों का डेटा निकाला और उससे पता लगा कि भाई टोटल विकेट्स गिरे सत्ताईस, जिसमें से फास्ट बॉलर्स को बारह मिले हैं और स्पिनर्स को पंद्रह विकेट्स मिले हैं। तो कहीं ना कहीं गाइस इस वाले ग्राउंड पर भी स्पिनर्स इफेक्टिव रहेंगे। फास्ट बॉलर्स को तो रखना ही है, बट स्पिनर्स को थोड़ा सा आपको ज्यादा रखना है। अब कौन से स्पिनर को रखना है, कौन से फास्ट बॉलर को रखना है, कौन से बैट्समैन को रखना है, ये सारी चीजें गाइस अभी आपको ए टू जेड इस वीडियो में मिल जाएगी। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, बस पूरा वीडियो देख लोगे फिर निश्चित होकर इस मैच में आप विनिंग कर सकते हैं। बट गाइज एक काम जरूर कर लेना गाइज, मेरा टेलीग्राम चैनल है Sure Expert Support, इस टेलीग्राम चैनल को गाइज आप लोग जरूर ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको इसी वीडियो के comment और डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा। आप इसी वीडियो के नीचे जाओगे तो आपको comment में और डिस्क्रिप्शन में सबसे टॉप पे पिन किया हुआ लिंक दिखेगा Telegram channel Sure Expert Support का, जहां पे आपको हर मैच का बिल्कुल फ्री अपडेट मिलेगा, चाहे ये वाला मैच हो या कोई सा भी मैच हो। तो जरूर से आपको ज्वाइन कर लेना है Telegram channel Sure Expert Support, description में और comment में सबसे टॉप पे पिन किया हुआ लिंक है। अब गाइस इस वाले ग्राउंड पर अगर मैं लास्ट तीन मैचों की बात करूं ना, तो किस तरीके का स्कोर बना है, इसके बाद गाइस अपन प्लेइंग इलेवन देखेंगे, सारी इंफॉर्मेशन देखेंगे। बट अगर आप मेरे वीडियो में आए हो ना तो आपको हर चीज बारीकी से मिलने वाली है। बट गाइज उसके लिए आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो पे लाइक जरूर कर देना। अगर लाइक करोगे ना तो भाई तो कुछ होगा ही, साथ में फ्री गिव अवे भी मिल जाएगा। देखिए गाइज इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को मैच हुआ था बांग्लादेश और आयरलैंड के बीच। बांग्लादेश यहाँ पे एक सौ चौबीस रन पे ऑल आउट हो गया था और आयरलैंड ने एक सौ छब्बीस रन बना के मैच विन कर लिया। इसके बाद सत्ताईस मार्च को मैच हुआ बांग्लादेश और आयरलैंड के बीच। बांग्लादेश ने दो सौ सात बनाए, आयरलैंड ने इक्यावन ही बना पाया। इसके अलावा यहाँ पे उनतीस मार्च को मैच हुआ गाइस बांग्लादेश और आयरलैंड के बीच वापस। बांग्लादेश ने दो सौ दो बनाए और आयरलैंड ने यहाँ पे एक सौ पच्चीस बना के मैच विन कर लिया। अब गाइस अभी आप सोच रहे होंगे कि अभी तो मैं पहले तो बोल रहा था कि यहाँ पे ज्यादातर मैच सेकंड बैटिंग करने वाली team ने जीते हैं। देखिए गाइस इसमें कई मैच ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं इस डेटा में नहीं है।
तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे बैटिंग फ़र्स्ट करने वाली team मैच नहीं जीतती, जीतती है, पर सेकंड बैटिंग करने वाली के चांसेस थोड़े से ज़्यादा रहते हैं। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। और गाइज ये Sportasy एप्लीकेशन है, इस Sportasy ऐप को आप लोग जरूर से डाउनलोड कर लेना, क्योंकि गाइज बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है, इंस्टेंट विड्रॉल देती है, चाहे तमिलनाडु प्रीमियर लीग की बात हो या वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग मैचेस की बात हो, हर मैच गाइज मैंने इसी ऐप पे ही खेला है और आप लोगों को पता है। जो भी मेरे साथ मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइंड है उन सभी भाइयों ने अच्छी विनिंग की है। तो आप भी Sportasy ऐप को जरूर से डाउनलोड कर लेना। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Sportasy ऐप का लिंक दिखेगा, जैसे ही आप मेरे लिंक से डाउनलोड करोगे फ्री बोनस मिलेगा और एक फ्री गिव अवे भी है जो आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो Sportasy ऐप को अभी तक आप लोगों ने डाउनलोड नहीं किया है तो जल्दी से जाके डाउनलोड कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिखेगा, बस क्लिक करना है, डाउनलोड कर लेना है। बट इस ऐप पे गाइस थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेले और संभल के खेले। अब गाइस क्या प्लेइंग 11 आज के मैच में बांग्लादेश और अफगानिस्तान की रहेगी फ़र्स्ट टी ट्वेंटी मैच की, उसके बारे में अपन थोड़ा सा देखते हैं। फिर इनमें से कौन से प्लेयर को अपन सेलेक्ट करेंगे और अपनी क्या फाइनल टीम निकल के आएगी, ये सारी चीजें अपन यहाँ पे एनालाइज करने वाले हैं। अगर बांग्लादेश की प्लेइंग 11 की बात करूं तो लिटन दास के साथ गाइस रोनी तालुकदार ओपनिंग पे आ सकते हैं और रोनी तालुकदार गाइस इनके बहुत ही इंपॉर्टेंट बैटर है। इसके बाद एन हुसैन शांतो, शाकिबुल हसन, टी हृदय जिसने अभी ओडीआई में भी काफी अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। फिर आफिफ हुसैन आएंगे, मेहदी हसन मिराज, तस्कीन अहमद, नौसाम अहमद, शोरीफुल इस्लाम, हसन महमूद और मुस्तफिजुर रहमान में से कोई एक, और सॉरी गाइज एम रहमान मतलब मुस्तफिजुर रहमान में से कोई एक यहाँ पे खेल सकता है, जिसमें थोड़ी मुझे मुस्तफिजुर रहमान के चांसेस ज्यादा लग रहे हैं। अफगानिस्तान की साइड से बात करूं तो आर गुरबाज के साथ एस अटल ये ओपनिंग पे आ सकते हैं। इसके बाद एच जजाई, इब्राहिम जदरान, मोहम्मद नबी, नजबुल्ला जदरान, करीम जन्नत, राशिद खान, ए उमर जाई, मुजीबुर रहमान और फैजल हक फारूकी। ये अफगानिस्तान की एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 है जो आज के मैच में रह सकती है। अब देखिए गाइस, अगर अपन इन दोनों टीमों में अगर मैं कंपैरिजन करूं, अगर प्लेइंग 11 की बात करूं तो कहीं ना कहीं आप देखोगे कुछ प्लेयर ऐसे हैं जो मोस्टली लोगों की team में होंगे। जैसे मैं उनकी बात करूं, इसमें आप देख सकते हैं शाकिबुल हसन होंगे। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो राशिद खान एक ऐसा प्लेयर है जो आपको ज्यादातर team में मिलेगा। फैजल हक फारूकी ऐसा प्लेयर है जो ज्यादातर टीम्स में मिलेगा। बट गाइस सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि इन प्लेयर्स को लेकर ही अपन विन नहीं कर सकते। इसके अलावा ऐसे कौन से प्लेयर हैं जिनको कम लोगों ने ले रखा है, जिनका सिलेक्टेड परसेंटेज हाई है, बट वो आज के मैच में इंपॉर्टेंट होंगे, उन्हीं के बारे में गाइज अपन डिस्कस करेंगे और मेरा स्पेशल टारगेट उन्हीं प्लेयर्स पे ही रहता है। इसलिए गाइज अगर आप पूरा वीडियो देखोगे ना तो आपको लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा। और एक सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है कि भाई 15 से 20 ओवर्स में कौन से बॉलर बॉलिंग करेंगे जहां पे विकेट सबसे ज्यादा गिरते हैं टी ट्वेंटी में, तो डेथ बॉलर्स कौन कौन है इनके बारे में भी बात करेंगे। और एक चीज और बात करेंगे, प्लेयर बैटल देख लेंगे, जिससे अपन डिसाइड कर लेंगे कि भाई इनमें से जो बड़े प्लेयर है जिनका सिलेक्टेड परसेंटेज बहुत हाई है उनमें से अपन किन को ड्रॉप कर सकते हैं। तो सारी चीजें अगर आप पूरी देख लोगे तो आप आराम से विनिंग कर जाओगे। तो इसलिए कह रहा हूं पूरा वीडियो देखोगे तो आपके लिए इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिलेगी। अब गाइस सबसे पहले चलते हैं बांग्लादेश वर्सेस अफगानिस्तान के इस मैच में विकेट कीपर सेक्शन में कौन सा प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो बांग्लादेश की साइड से बात करूं तो लिटन दास जो कि ओपनिंग पे आएगा, थोड़ा सा गाइस अफगानिस्तान के अगेंस्ट खेलना उतना ज्यादा पसंद नहीं करता। छह मैच खेले, केवल नब्बे रन बनाए पंद्रह के एवरेज से। बट सबसे बड़ी अच्छी बात क्या है, अभी जो रिसेंटली ओडीआई सीरीज हुई है वहां पे उसने काफी अच्छा किया है। आप रिसेंटली अगर टी ट्वेंटी मैचेस की बात करोगे तो फॉर्म अच्छी है, 83, 47, और इस वेन्यू पर एवरेज देखोगे तो चौबीस का है। तो कहीं ना कहीं एक बहुत ही बढ़िया प्लेयर है, बस थोड़ा सा अफगानिस्तान के अगेंस्ट रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं है। अफगानिस्तान की तरफ से आर गुरबाज ओपनिंग पे आएगा। यहाँ पे गाइज आप देखिए बांग्लादेश के अगेंस्ट पांच मैच खेले, केवल 43 रन बनाए। गाइज ये टी ट्वेंटी के एवरेज में दे रहा हूं, ना कि ओडीआई के। आप सोचोगे इसमें ओडीआई भी आ गए, ऐसा नहीं है। और अगर आप लास्ट तीन मैचों में देखोगे तो 18, 44 और 16। गाइज अगर आप सेलेक्टेड परसेंटेज पे जाओगे ना तो मोस्टली लोगों की टीम में ये दोनों मिलेंगे, चाहे वो लिटन दास हो या गुरबाज हो। बट अपन अपनी फाइनल टीम में किसको लेके आएंगे वो अभी मैं आपको आगे बताऊंगा, सारे प्लेयर्स को देख के कि भाई इनमें से कौन बेस्ट होने वाला है अपने टीम के लिए। यहाँ पे गाइज मैं बात करूं बांग्लादेश के बैटिंग सेक्शन की। अब बैटिंग सेक्शन में गाइज आजकल आप एक बैट्समैन भी पिक कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि आपको ज्यादा बैट्समैन पिक करने हैं। तो क्या उनमें से पिक करना चाहिए या फिर ड्रॉप करके चले। तो बांग्लादेश की तरफ से देखिए आफिफ हुसैन है। आप देखिए अफगानिस्तान के अगेंस्ट पांच मैच खेले, बासठ रन बनाए, दो विकेट निकाले। तो थोड़ा उतना अच्छा करता नहीं है अगर आप इसकी बात करो अफगानिस्तान के अगेंस्ट में। इस वेन्यू पर नौ मैच 212 रन, चौबीस का एवरेज। नजमल हुसैन शांतो की बात करें भाई नंबर तीन पे आएगा। इस वेन्यू पर आप देखिए आठ मैच सौ रन, चौदह के एवरेज से, लास्ट तीन मैचों में चार दो चौदह। रिसेंटली अभी टी ट्वेंटी मैचेस की बात करूं। रोनी तालुकदार गाइस मुझे काफी अच्छा लग रहा है, मैंने आपको पहले भी बोला था ये प्लेयर काफी अच्छा है, खास तौर से टी ट्वेंटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। टी ट्वेंटी में सात मैच खेले, दो सौ रन बनाए उनतीस के एवरेज से। इस वेन्यू पर आठ मैच एक सौ छियालीस रन इक्कीस के एवरेज से, लास्ट तीन टी ट्वेंटी में चौदह चौवालीस और सिक्सटी सेवन। ते हृदय की बात करें भाई इस वेन्यू पर एवरेज इसका बत्तीस का है और लास्ट तीन मैचों में बारह चौबीस तेरह। अब देखिए गाइस ये दोनों प्लेयर आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होंगे, क्योंकि रोनी तालुकदार का अगर आप देखोगे ना अभी सेलेक्टेड परसेंटेज बहुत कम है, तो ये प्लेयर पे आप टारगेट कर सकते हो आज के मैच के लिए। और दूसरा प्लेयर टी हृदय, इसने ओडीआई में भी काफी अच्छा किया था और इस वाली सीरीज में भी अच्छा कर सकता है। तो मेरे हिसाब से ये दोनों काफी इंप्रेसिव है।
टी हृदय और रोनी तालुकदार। इसलिए गाइज मैं कहता हूँ मेरा हमेशा टारगेट उन प्लेयर्स पे रहता है जिन पे कम लोगों का टारगेट है, इसलिए गाइज लोग मेरा वीडियो देखते हैं और मुझे इतना लाइक और पसंद करते हैं। तो ये चीज़ का बेनिफिट गाइज आप आने वाले मैचेस में भी ले सकते हैं। इसके लिए आप बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, नोटिफाइड बेल को दबा के रखें, हर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। अफगानिस्तान की बैटिंग सेक्शन की बात करूं तो यहाँ पे नाम है नजबुल्ला जदरान, एस जजाई, इब्राहिम जदरान और एस अटल। नजबुल्ला जदरान की बात करें भाई, इस वेन्यू पर दो मैच खेला है, सैंतालीस रन, और सबसे बड़ी बात है बांग्लादेश के अगेंस्ट एवरेज अच्छा है, छह मैच एक सौ छह रन इक्कीस का एवरेज है। लास्ट तीन मैचों में जीरो तेईस सत्रह। एस जजाई की बात करूं भाई, बांग्लादेश के अगेंस्ट एवरेज आप देखिए चौंतीस का है, और ये है ना इनका स्पेशलिस्ट बैट्समैन है जो कि टी ट्वेंटी के लिए ही बनाया हुआ है और काफी इंप्रेसिव खेलता है और काफी तेज बैटिंग करता है, तो जजाई पे आप जरूर फोकस करिएगा। इब्राहिम जदरान की बात करें भाई, ये इनका टॉप बैटर है, मतलब आपने देखा होगा ओडीआई में भी शानदार बैटिंग की है क्योंकि टेक्निक के साथ खेलता है। और एस अटल की बात करें ओपनिंग पे आएगा और अभी रिसेंटली ग्यारह रन बना के गया है। तो यहाँ पे गाइस बड़ा कंफ्यूजन है बैटिंग सेक्शन में अपन अपनी फाइनल टीम कॉम्बिनेशन में किसको लेके जाए, तो ये चीज आपको ध्यान से देखनी है। अभी मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा कि इनमें से आप किसको पिक करके चलेंगे अपनी फाइनल टीम में, तो नजरें बना के रखना। अभी भी वीडियो पे लाइक नहीं किया है कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर लो, ये काम आप जरूर से कर लीजिए। यहाँ पे गाइस बात करें बांग्लादेश के ऑलराउंडर सेक्शन की, ऑलराउंडर सेक्शन में गाइस यहाँ पे दो नाम है, एक तो शाकिब उल हसन है और दूसरा मेहदी हसन मिराज है। शाकिब उल हसन की बात करूं तो देखिए मोस्टली लोगों की टीम में होगा, मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि ये लगभग सभी की टीम में होगा क्योंकि पूरे चार ओवर बॉलिंग करेगा और बैटिंग भी करने वाला है। और आप देखिए रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है अफगानिस्तान के अगेंस्ट, ग्यारह विकेट है, एक सौ तैंतीस रन है, इस वेन्यू पर दो सौ चौवन रन दस विकेट है और कहीं ना कहीं फॉर्म बहुत अच्छी है। और इस टी ट्वेंटी में तो गाइस ये स्पेशलिस्ट प्लेयर है। मेहदी हसन मिराज की बात करूं भाई, ये भी काफी इंप्रेसिव रहेगा और इस वेन्यू पर सात विकेट लेके आए। तो ये दोनों प्लेयर तो गाइस मेरे हिसाब से आपकी टीम में होने ही चाहिए, चाहे वो शाकिब उल हसन हो या मेहदी हसन मिराज हो, क्योंकि मेहदी हसन मिराज भी आपको बॉलिंग प्लस बैटिंग दोनों करता हुआ दिखेगा, तो आप डेफिनेटली इन दोनों को अपनी टीम में लेके चल सकते हैं। यहाँ पे गाइस मैं बात करूं एएफजी मतलब अफगानिस्तान के ऑलराउंडर सेक्शन की, यहाँ पे गाइस देखिए दो नाम है, मोहम्मद नबी और करीम जन्नत। करीम अभी आपने ओडीआई में खाली इनके ऑलराउंडर सेक्शन में नबी को ही देखा होगा, आप करीम जन्नत को भी देखोगे। और नबी की मैं बात करूं, अच्छा करके आया रिसेंटली टी ट्वेंटी मैचेस में, अड़तीस रन दो विकेट, सत्रह रन एक विकेट, चौदह रन। इस वेन्यू पर रिकॉर्ड भी अच्छा है और बांग्लादेश के अगेंस्ट भी रिकॉर्ड अच्छा है। करीम जन्नत की बात करें भाई, सामने वाली टीम के अगेंस्ट केवल इसको तीन ही विकेट मिले, ये थोड़ा सा वीक है, बाकी बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेता है, तो आप जरूर इसको रख सकते हो। बट मेरे हिसाब से नबी आपके लिए एक बेटर चॉइस होने वाला है, क्योंकि करीम जन्नत को उतने ज्यादा विकेट नहीं मिलते सामने वाली टीम बांग्लादेश के अगेंस्ट में, तो इस बेस पे आप ड्रॉप कर सकते हो। बाकी अगर आपको रखना हो तो आप रख सकते हो, मैं कहीं पे आपको मना नहीं करूंगा।
यहाँ पे गाइस मैं बात करूं बांग्लादेश के बॉलिंग सिलेक्शन की कि BAN की तरफ से अपन बॉलिंग में आज के मैच में किसको पिक करके चले। ये एक सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि बांग्लादेश की साइड से अपन बॉलिंग में किसको पिक करके चले। तो बांग्लादेश की तरफ से देखिए यहाँ पे पहले दो प्लेयर है, हसन महमूद और मुस्तफिजुर रहमान। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है कि क्या दोनों खेलेंगे या फिर एक ही खेलने वाला है। तो गाइज मैं आपके लिए दोनों का ही रिकॉर्ड ले आया, जो भी खेलेगा आपके पास सबका रिकॉर्ड होगा। अगर हसन महमूद की बात करूं भाई, इस वेन्यू पर तीन मैच खेले, सात विकेट मिले, और अगर आप लास्ट तीन टी ट्वेंटी में देखोगे तो एक एक विकेट है। और अगर आप ओवरऑल टी ट्वेंटी रिकॉर्ड की बात करोगे तो सोलह मैचेस में अठारह विकेट है। मुस्तफिजुर रहमान की बात करूं, इस वेन्यू पर नौ मैच खेले, बारह विकेट है, बट अफगानिस्तान के अगेंस्ट पांच मैच में केवल दो ही विकेट मिले। तो अगर मेरे हिसाब से हसन महमूद या मुस्तफिजुर रहमान में से अगर हसन महमूद खेलता है तो मैं आपको डेफिनेटली बोलूंगा अपनी team में रख लेना, बट अगर मुस्तफिजुर रहमान खेलता है तो मैं आपको बोलूंगा चाहो तो आप ड्रॉप करके भी चल सकते हो। मैंने आपको दोनों तरीके बता दिए हैं, रखना है और किस कंडीशन में रखना है। तस्कीन अहमद की बात करें गाइस, ये इनका सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर है क्योंकि आपको पावर प्ले और डेथ दोनों में बॉलिंग कराएगा। अभी अभी आपको पता लगेगा कौन सा बॉलर पावर प्ले में आएगा, कौन सा डेथ में आएगा। बाकी लास्ट तीन मैचों में आठ विकेट है, इस वेन्यू पर नौ मैच बारह विकेट। शोरीफुल इस्लाम की बात करूं भाई, दो मैच तीन विकेट, इस वेन्यू पर चार मैच चार wicket, recently T twenty matches में एक विकेट। और नौसम अहमद की बात करें भाई, वेन्यू पर पांच मैच खेले, केवल दो ही विकेट मिले। तो इस प्लेयर पे बहुत लोगों की नजर है, बहुत लोग ले भी रहे, बट एक चीज यहाँ पे वीक है, आप देख लेना, इस वेन्यू पर केवल दो ही विकेट इसको मिले। तो यहाँ पे आपके लिए एक बेटर चॉइस कौन सी हो सकती है। देखिए हसन महमूद खेलता है तो उसको डेफिनेटली रख लेना। दूसरी चॉइस आपके पास तस्कीन अहमद है और तीसरी चॉइस शोरीफुल इस्लाम है। तस्कीन को मोस्टली लोग लेके आएंगे, बट शोरीफुल इस्लाम और हसन महमूद ये दो प्लेयर ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं आपकी रैंक को अच्छी लेके आ सकते हैं। क्यों लेके आ सकते हैं, मैंने अभी आपको रिकॉर्ड बताया है जिससे आपको आइडिया लग गया होगा। और एक चीज का ध्यान रखना गाइस, इस वाले पिच पे बॉलर्स को ही पॉइंट को करके ही आप सेलेक्ट करना, चाहे वो पेसर हो या स्पिनर हो, ये मैटर नहीं करता, क्योंकि इस वाले पिच पे दोनों को हेल्प मिल रही है, चाहे फास्ट बॉलर हो या स्पिनर हो। ये चीज आप स्पेशली देख लेना। यहाँ पे बात करूं अफगानिस्तान के बॉलिंग सिलेक्शन की। अब अफगानिस्तान की तरफ से देखिए राशिद खान मोस्टली लोगों की team में होगा, कई लोग इसको कप्तान वाइस कप्तान बनाने की भी सोचेंगे, तो राशिद खान पे मैं ज्यादा बात करूंगा नहीं, डेफिनेटली मस्ट पिक प्लेयर है। मुजीबुर रहमान की बात करें भाई, अच्छा करता है ये, स्पेशली बांग्लादेश के अगेंस्ट काफी अच्छा करता है। छह मैच खेले, नौ विकेट मिले इसको, इस वेन्यू पर भी रिकॉर्ड अच्छा है और रिसेंटली टी ट्वेंटी मैचेस में भी अच्छा किया है। फैजल हक फारूकी जो कि आपको स्टार्टिंग में बॉलिंग कराता हुआ दिखेगा और विकेट भी निकालता है। इस सामने वाली team के अगेंस्ट तीन मैच पांच विकेट और लास्ट तीन मैचों में अब तक पांच विकेट।
और ओमर जाई की बात करूं भाई, ये प्लेयर आपकी आज की ग्रैंड लीग का एक स्पेशल प्लेयर साबित हो सकता है। जो भाई ग्रैंड लीग को टारगेट कर रहे हैं ओमर जाई पे फोकस करिएगा, क्योंकि इस वेन्यू पर भाई तीन मैच खेले, इसने सात विकेट लिए हैं, कहीं ना कहीं बहुत अच्छा करता है। तो अफगानिस्तान के भाई ये चारों प्लेयर्स ही काफ़ी अच्छे हैं बॉलिंग में, चाहे वो राशिद हो, मुजीब हो, फैजल हो और ओमर जाई हो। तो भाई इन चारों में से किसको अपन अपनी फाइनल टीम में लेके जाए, यही सबसे बड़ा स्पेशल टारगेट होगा। इसलिए कह रहा हूँ टेलीग्राम पे अगर आप मेरे साथ एक्टिव रहोगे टॉस के टाइम पे तो आपको सही सिलेक्शन मिल जाएगा। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पहले पूरा वीडियो देख लेना, उसके बाद ज्वाइन कर लेना क्लिक करके सिंपली। यहाँ पे गाइस मैं बात करूं थोड़ी सी प्लेयर बैटल देख लेते हैं, जिससे आपको थोड़ा सा ग्रैंड लीग में टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, जिससे आप बड़े प्लेयर को ड्रॉप कर सकते हैं। देखिए कुछ प्लेयर होते हैं जो कुछ बॉलर्स के अगेंस्ट में स्ट्रगल करते हैं, जैसे लिटन दास की बात करूं भाई मुजीबुर रहमान दो बार आउट कर चुका है, तो एक सबसे बड़ा वीकनेस हो सकती है लिटन दास के लिए। आफिफ हुसैन को उमर जाई राशिद खान कर रहा है। शाकिब उल हसन की भी बात करूं तो मोहम्मद नबी यहाँ पे तीन बार फंसा चुका है। तो अगर आप शाकिब को कप्तान बनाने की सोच रहे हो तो एज ए बॉलर सोचना, क्योंकि बैटिंग से मुझे नहीं लगता उतना ज्यादा कुछ खास करेगा। गुरबाज की बात करें, ये मुस्तफिजुर रहमान यहाँ पे दो बार, नजबुल्ला जदरान को शाकिब और तस्कीन अहमद आप देखिए तीन बार आउट कर चुका है शाकिब यहाँ पे नजबुल्ला को, और मोहम्मद नबी को शाकिब उल हसन सत्रह बॉलों में दो बार आउट कर चुका है। बांग्लादेश की तरफ से देखिए कुछ प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, शायद इनमें से भी कोई खेल ले, तो आप रिकॉर्ड ध्यान में रखना। शमीम हुसैन पटवारी और रिशाद हुसैन। शमीम हुसैन पटवारी गाइज इनका एक बहुत ही अच्छा प्लेयर है, खास तौर से टी ट्वेंटी का। अभी लास्ट दो टी ट्वेंटी में इक्यावन और तीस रन भी बना के आया है, तो अगर खेलता है तो आप डेफिनेटली फोकस करिएगा शमीम हुसैन पटवारी पे। अफगानिस्तान की तरफ से गाइज ये सारे प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, तो आपके सामने सबके रिकॉर्ड है। अगर इनमें से कोई भी लाइनअप में आता है, अगर आप किसी को लेना चाहते हो तो आप टॉस के टाइम पर भी मेरा वीडियो का लिंक आपको टेलीग्राम पे मिल ही जाएगा, नहीं चैनल पे डायरेक्ट जाके देख लेना, आप रिकॉर्ड वहां से पिक कर सकते हो। अब गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज आ गई आज के मैच की कि भाई कौन सा बॉलर कितने ओवर्स करेगा, पावर प्ले में कौन करेगा, डेथ में कौन करेगा, जिसके बेस पे अपन ये डिसाइड कर पाएंगे कि भाई इस बॉलर को रखे या ना रखे, क्योंकि अपन ने वो बॉलर पिक कर लिया जो बॉलिंग ही नहीं करेगा तो आपके लिए तो बेनिफिट ही नहीं रहेगा। तो बांग्लादेश की तरफ से देखिए तस्कीन अहमद और शाकिब उल हसन, ये दोनों बॉलर ऐसे हैं जो पूरे चार ओवर कराएंगे। बाकी जो बच गए गाइस बारह ओवर, उसमें नौसम अहमद भी है, मेहदी हसन मिराज भी है, हसन महमूद भी है और मुस्तफिजुर रहमान और शोरीफुल इस्लाम है। तो मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे लगभग इनको कम से कम आप देख सकते हैं तीन बॉलर की और जरूरत पड़ेगी। तो इसमें अहमद है, मेहदी हसन है और यहाँ पे शोरीफुल इस्लाम है। तो एक बॉलर ऐसा होगा, एक या दो बॉलर जिनको पांच पांच ओवर का स्पेल मिलेगा। डेथ में आएंगे तस्कीन अहमद और शोरीफुल इस्लाम।
अफगानिस्तान की तरफ से फैजल हक फारूकी, मुजीबुर रहमान और राशिद खान, ये लगभग 12 ओवर करा देंगे। बाकी के जो 8 ओवर बचेंगे वो नबी, जन्नत और ओमर जाई के बीच डिस्ट्रीब्यूट होंगे। दैत में आएंगे फैजल हक फारूकी और मुजीबुर रहमान, पर ये दैत में बॉलिंग है ना चेंज भी हो सकती है सिचुएशन के अकॉर्डिंग, तो ये थोड़ा सा आप देख के चलना, कहीं इसी के बेस पर ही मत कर लेना दैत बॉलर्स को पिक। अब गाइज मैं आपको आज के मैच की फाइनल टीम दिखाने जा रहा हूं, कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन बताने जा रहा हूं और उसके साथ ही आपको फ्री गिव अवे भी देने जा रहा हूं। तो फ्री गिव अवे का गाइज क्वेश्चन आ गया है आज के मैच का, जो हजार रुपए का गिव अवे रहेगा, जिसमें मैंने कंडीशन बनाई थी कि वीडियो पे लाइक होना चाहिए, पूरा वीडियो देखा हुआ होना चाहिए और चैनल सब्सक्राइब होना चाहिए। तो ये तीनों काम तो आपने कर ही दिए होंगे। अब क्वेश्चन क्या है कि guys BAN versus AFG first T twenty match में मैन ऑफ द मैच कौन सा प्लेयर रहने वाला है। आपको उस प्लेयर का नाम बताना है जो आज के मैच में मैन ऑफ द मैच रहेगा। आंसर आपको comment सेक्शन में जाके देना है। जो भी भाई मैच खत्म होने तक अपने आंसर सही दे देगा, मतलब जब मैच स्टार्ट होगा, सॉरी गाइस, जब मैच स्टार्ट होगा उससे पहले तक जिस भी भाइयों के आंसर सही होंगे उन्हीं में से ही कुछ यूजर्स को चुने जाएंगे, जिनके आंसर सही होंगे उनको प्राइज मिलेगा। बट उनकी कंडीशन मैंने आपको बता दी है, वो होनी चाहिए, ठीक है। तो आप सभी भाई आंसर करें comment सेक्शन में जाके कि कौन सा प्लेयर आज के मैच में मैन ऑफ द मैच रहेगा, ठीक है। अब मैं आपको आज के मैच की फाइनल टीम दिखाने जा रहा हूं। अब देखिए गाइस, मैंने आज के मैच की ये टीम बनाई है। अब क्या टीम बनाई है ध्यान से देखना, और इस वाली टीम में अगर कुछ भी चेंज होगा तो फाइनल अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिखेगा, बस क्लिक करके आप टेलीग्राम पे आ सकते हो, वहां पे आपको हर अपडेट मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे रखा है लिटन दास और गुरबाज को। अभी के लिए तो मैंने विकेट कीपर सेक्शन में दोनों ही प्लेयर को पिक करें क्योंकि टी ट्वेंटी के दोनों काफी अच्छे प्लेयर हैं। बैटिंग सेक्शन में इब्राहिम जदरान, एन हुसैन शांतो, एच जजाई को रखा है। यहाँ पे आप रोनी तालुकदार को लेके आ सकते हो, बहुत ही बढ़िया प्लेयर है गाइस, सीरियसली कह रहा हूं, रोनी तालुकदार पे फोकस कर लेना, श्योर एक्सपर्ट के यूजर हो इसलिए बता रहा हूं। शाकिब उल हसन, मोहम्मद नबी, मेहदी हसन मिराज को रखा है ऑलराउंडर सेक्शन में, और बॉलिंग सेक्शन में राशिद खान, फैजल हक फारूकी और तस्कीन अहमद। बाकी मैंने आपको बताया था यहाँ पे अहमद ओमर जाई, इस पे जरूर फोकस करिएगा जो भी भाई ग्रैंड लीग खेल रहे हैं। अब इनमें से कप्तान और वाइस कप्तान किसको बनाए ये भी एक क्वेश्चन है। उससे पहले आपने अगर Sportasy ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो भाई जरूर से कर लेना, क्योंकि गाइस आज के मैच में यहाँ पे फ्री गिव अवे चल रहा है जिसकी वैल्यू है पांच हजार रुपए। ये उन्हीं लोगों को मिलेगा जो मेरे लिंक से डाउनलोड होंगे। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जैसे ही आप ऐप ओपन करोगे आपको गिव अवे शो हो जाएगा। बहुत फास्टली फिलअप हो रहा है, तो जल्दी से जाके ऐप को डाउनलोड कर लेना, गिव अवे को ज्वाइन कर लेना और इस ऐप पे खेलना स्टार्ट कर देना, क्योंकि गाइस मैं तो यहीं खेलता हूँ और बहुत ही बेनिफिट ऐप है।
कप्तान और वाइस कप्तान के लिए आज के मैच के लिए देखिए, एक तो शाकिब उल हसन बहुत ही बेहतरीन चॉइस है, दूसरी चॉइस राशिद खान है, और बाकी अगर मुझे कोई चॉइस लगेगा वो मैं अपने टॉस के बाद आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, वहां पे आप एक्टिव रहना। तो Afghanistan versus Bangladesh first T twenty match 2023 match preview guys यहीं खत्म होता है। और आप लोगों ने इस वीडियो को इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। गाइज इस वाले वीडियो में मैंने कंप्लीटली आपको बताया इस मैच की playing 11, pitch report, head to head stats, venue stats और सिलहेट क्रिकेट ग्राउंड का पिच रिपोर्ट सारा आपको अपडेट दिया। बाकी अगर आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप comment में जरूर बताइएगा ताकि मैं आपको वो चीज़ भी दे पाऊँ। पर जाते जाते वीडियो पे लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब कर जाना और ऐसे ही प्यार देते रहना। ठीक है भाइयों, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार। और मैंने आपको बोला इस ऐप पे खेलो, वहाँ खेलो, देखो खेलना नहीं खेलना वो आपका डिसीजन है, मैं कहीं से भी उसके लिए फोर्स नहीं कर रहा। ठीक है भाइयों, आदाब, सत श्री अकाल और नमस्कार।